Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं Tabita और गाइज आज के इस वीडियो में हम Median को आगे बढ़ाएंगे और Median में आज हम करेंगे continuous series, यानी कि continuous series का Median कैसे निकाला जाता है। तो गाइज अगर मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो या फिर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत गलत बात है, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने डाउट मेरे से इंस्टाग्राम पर, मेरी आईडी है Tabitamassey, मुझे मैसेज भेज सकते हो या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। अब आगे बढ़ते हैं गाइस। सबसे पहले Median में हमने इंडिविजुअल और डिस्क्रीट Series को समझ लिया जो कि बहुत आसान था। मतलब लाइक मीन Median मोड में Median काफ़ी आसान है, मोड भी आसान है, लेकिन अरिथमेटिक मीन में ये हो जाता है थोड़े फॉर्मूले याद करने, लेकिन ये तो ऐसे कंसेप्ट है जो आप बहुत आसानी से कर सकते हो। आज हम continuous series को पकड़ेंगे गाइस। Continuous series होती कौन सी है? तो गाइस जो Series आपको 0 टू 10, 10 टू 20 एक चेन फॉर्म में गिवन होती है, 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20, कुछ भी नंबर, 100 से 200, 200 से 300, 300 से 400, कुछ भी नंबर एक कंटिन्यूस फॉर्म में होंगे। ये कोई पर्टिकुलर डिस्क्रीट की तरह नहीं, 2 4 6 ऐसे नहीं होते हैं, या 3 5 8 ऐसे नहीं होंगे, ये एक चेन फॉर्म में होते हैं, उन्हें हम continuous series कहते हैं। और हमें पता है continuous series के साथ फ्रीक्वेंसी आपको मुफ्त मिलती है, मुफ्त मुफ्त मुफ्त। तो फ्रीक्वेंसी तो continuous series के साथ कंपलसरी है, होगी ही होगी, राइट। अब अगर हमें इसमें Median निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले आपको कोई भी continuous series हो, डिस्क्रीट हो, इंडिविजुअल हो, Median का सबसे पहला रूल याद होना चाहिए, दैट इज उसको आपको अरेंज करना होता है असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। यहाँ पर ऑलरेडी हमने उसे असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर रखा है, लेकिन अगर ये शफल हो रखा होता, 60 टू 70 ऊपर दे रखा होता और 0 टू 10 नीचे, तो हमें सबसे पहले उसे अरेंज करना था असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग में। ये Median का फर्स्ट रूल है जो आपको हमेशा याद रखना है। अब गाइस सेकंड हम क्या करते हैं, जैसे ही डिस्क्रीट Series या continuous series होती है, हम निकालते हैं क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी, जिसे हम CF बोलते हैं। क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी, क्यूमुलेटिव मीन्स जोड़ना फ्रिक्वेंसी को, तो बहुत आसान होता है, लाइक ये 4 सामने आ जाता है। अब उसमें आगे की फ्रिक्वेंसी हम जोड़ते हुए चलेंगे। सो 4 प्लस 12 कितना होगा, 16, 16 प्लस 24 कितना होगा, 40, 40 plus 36, 76, 96, and this is 112, 120, 125। ठीक है, और जो ये 125 आया है यही हमारी फ्रिक्वेंसी का क्या है, समेशन है, क्योंकि हम लोगों को पता है ये भी तो इन्हें जोड़ के ही बना है, फ्रीक्वेंसी को जोड़ के ही तो CF निकला है, तो 125 भी इसका समेशन है। अब आपको continuous series में क्या करना है, सबसे पहले n by two th item निकालना है ताकि हमें Series पता चल सके। तो n बाय अभी तक हमने इंडिविजुअल या फिर डिस्क्रीट में n plus one divided by two किया था, बट यहाँ पर हम कंटिन्यूस में n बाई टू करेंगे, one twenty five divided by two th item. ये अगर हम इसे काटें तो 62.5। अब हम इसे कैसे देखते थे, 62.5 CF में हम चेक करेंगे, CF में हम चेक करेंगे 62.5 किस में आएगा, तो छोटे में तो नहीं आ सकता, बड़े में ढूंढेंगे। अगर 40 है CF हमारा, अगर 40 दे रखा है लेकिन हमारे ये कितना 62.5, ये नहीं होगा। इससे बड़ी टर्म कौन सी आ रही है, 76। तो 76 वाली टर्म को यानी कि लाइन को हम पकड़ लेंगे, राइट। यानी कि हमारा सी ये जो आया है ये CF में किस में लाई करता है, 76 में, ठीक है, छोटे वाले को नहीं लेना है। अब हमारे पास एक Series आ गई है। अब हम क्या करते थे डिस्क्रीट में कि जो सामने नंबर होता था वही हमारा Median निकल आता था, क्योंकि वो तो एक नंबर होता था। यहाँ पर नंबर नहीं है, यहाँ कंटिन्यूअस फॉर्म है, 30 से 40। अब इसके बीच में Median है तो हमें फॉर्मूला लगाना होता है Median का, जो बहुत सिंपल है, L one plus N by two जो आपने अभी निकाला माइनस सी एफ अपॉन में एफ इंटू आई, ठीक है। अब एल वन क्या है, लोएस्ट टर्म कौन सी है आपकी, तो इस Series में आपकी लोएस्ट टर्म है 30 plus N by two, N by two आपका कितना आया 62.5 माइनस सी एफ। अब सी एफ हम कौन सा माइनस करेंगे गाइस, जो उससे छोटा वाला था वो वाला नहीं, आपको 76 नहीं लेना, अदरवाइज गलत हो जाएगा। जनरली स्टूडेंट इसी चीज़ में गलती करते हैं, 76 ले लेंगे, नहीं बच्चे, आपको सिर्फ छोटा वाला लेना है। तो छोटा कौन सा है, 40 डिवाइडेड बाय एफ, यानी कि जो हमने Series पकड़ी थी उसका एफ कितना है 36 इंटू आई, आई बोले तो आपका क्लास इंटरवल कितना है, 30 से 40 के बीच का डिफरेंस कितना है, 10 है, ठीक है। अब बस इसे सिंपली सॉल्व करना है। तो 30 प्लस अगर 62.5 में से 40 गए तो 22.5 डिवाइडेड बाय 36 इंटू 10, ये पॉइंट हटाया तो 10 से 10 कट गया। अब हमारे पास जो नंबर आ गया गाइस वो आया 30 प्लस क्या है 225 डिवाइडेड बाय 36। आप चाहो तो इसे डायरेक्टली भी काट सकते हो, अदरवाइज ये 3 के टेबल से जाएगा, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, फाइव, थ्री वन ज़ा टू, ट्वेल्व। अब अगर कट सकता है अगेन 3 के टेबल से कट सकता है, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब हमारा पॉइंट में आएगा क्योंकि 25 तो 4 से नहीं कट सकता, ठीक है। तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर पॉइंट टू फाइव, तो आंसर क्या होगा, thirty plus six point two five that is thirty six point टू फाइव ये हमारा आंसर आ जाएगा। किस चीज़ का? Median का। तो Median तीन से चालीस के बीच में ही आया ना। अगर आपकी कोई कैलकुलेशन गलत होगी तो हो सकता है वो फोर्टी टू फोर्टी टू या फोर्टी फाइव आए, तो इट मीन्स आपने कैलकुलेशन गलत करी है। आपका जो भी Median का आंसर है वो इस Series के बीच का ही नंबर होगा, यानी कि तीस से चालीस के बीच का। अगर वो ज़्यादा आ रहा है या कम आ रहा है इट मीन्स आपकी कहीं कैलकुलेशन में गलती है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। और ये था गाइस continuous series जो कि बहुत आसान है, और आप कहीं पर भी अटकते हो statistics में तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, कोई भी डाउट है पूछ सकते हो, इंस्टाग्राम पर पिक शेयर कर सकते हो उसकी। और बस, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, और ये वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना। Thank you.